वेल्गम टु माई चैनल स्रिया जीजी विशार, डबल बन, डबल बन, आज हम देखेंगे कि आपके रिलेशनशिप की सच्चाई क्या है, एक्ट्वल में आपका रिलेशनशिप है क्या, क्या इसमें इल्यूजन है, क्या बियॉंड ओफ इल्यूजन है, बॉटम अफ दर डे किसे खतम हो गई होगी, आपके लोगों के बीज में आर्गिमेंट हो सकता है, किसी के पार्टनर ने उनको चीट किया होगा, जिसकी वज़े से आप डिस अपर्टमेंट के एनरजी में चले गए, और आपने आपको आपने सबसे अलग कर लिया, अकेला कर लिया, अब देख पार्टनर ने या तो आपको चीट किया है, या कोई ऐसी बात हुई है, जिसकी वज़े से आपने आपको हर्ट महसूस किया है, लेकिन अभी प्रजेंट में आपके पार्टनर इस रिलेशन्चिप पे वर्क करना चाहते हैं, मेहनत करना चाहते हैं, इस रिलेशन्चिप में से abundance था growth थी एक stability थी इसलिए अपनी relationship को फिर से work करना चाहते हैं आपके partner आपको justice देना चाहते हैं पास्ट में उन्होंने जो भी गलतियां की हैं उसको सुधारना चाहते हैं उसको ठीक करना चाहते हैं आपके साथ इस relationship में फिर से equal give and take देना चाहते हैं आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं आपके partner action लेना चाहते हैं अभी तक वो जो action नहीं ले रहे थे आपकी तरफ बढ़ नहीं रहे थे अपने emotion को आपसे express नहीं कर रहे थे अब आपको करना चाहते हैं अब आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं अब आपकी तरफ action लेना चाहते है करें आपके साथ इस relationship में एक harmony ड़ल अप करना चाहते हैं कहीं न कहीं इस separation को खतम करना चाहते हैं आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं और इस relationship को एक अच्छा relationship बनाना चाहते हैं अब देखते हैं इस relationship के लिए angel की guidance क्या है आपके लिए एंजल की guidance आपकी relationship के लिए है ये communicate clearly आप सबसे पहले तो अपने partner के साथ communicate करिये clearly communicate करिये कि क्या बाते हैं, क्या नहीं है किसकी विज़े से relationship खराब हो रही है और आपको इस relationship में क्या करना है आपके partner को इस relationship में क्या करना है दूसरी बात है कि एंजल की guidance आपके लिए है कि आपको forgiveness लानी है जो भी past में हुआ है जो भी जिस भी बातों ने आपको hurt किया है आपको हर चीज को forgiveness करना है माफ कर देना है चीजों को फिर से एक नई तरीके से शुरुआत करनी है और एंजल की guidance आपको चीजे समझ में नहीं आ रही है कि आपको क्या करना है क्या नहीं करना है आपको इस relationship में क्या करना चाहिए तो आप इसके लिए किसी की help ले सकते हैं उसके लिए आप या तो अपने assistant angel आपकी जो होते हैं उनकी help लीजिए या फिर आप अपने friend की help ले सकते हैं आप किसी की भी help ले सकते हैं इसके लिए angel आप से कहे रहे हैं कि अगर आप इस relationship को ठीक करना चाहते हैं आप चाहते हैं इस relationship फिर से start हो तो उसके लिए आपको forgiveness लाइए अपनी behavior में और आप दूसरों की help लीजिए अगर आप चाहते हैं और सबसे बड़ी बाते आप बिल्कुल communicate जब भी करेंगे अपने partner से clearly करें argument ना करें इसमें बिल्कुल भी बहुत ही polite हो गए अपनी बात करें चीजों को सुधारने की कोशिश करें ओके थेंक्यू